Hello students, NK Mittal law class में आपका स्वागत है। आज हमारा यहाँ टॉपिक होगा Indian contract act से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम कवर करेंगे, Performance Of Contract. आज हम Performance Of Contract की बात करेंगे। आज हम अपने इस लेसन को स्टार्ट करें उससे पहले मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल देती हूँ, उससे ये और ज़्यादा पॉइंट क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल समझिएगा। अगर ए और बी दो पार्टी हैं, ए कहता है कि उसके पास एक कार है और वो कहता है कि वह कार वह बी को 10 लाख रुपए में बेचने की बात करता है और बी को लगता है कार बहुत अच्छी है और वो एग्री कर लेता है 10 लाख रुपए में उस कार को खरीदने के लिए। अब यहाँ पर जो ए होगा उसकी तरफ से क्या परफॉर्म्स किया जाएगा? ए की तरफ से कार का परफॉर्म किया जाएगा, कार बी को दी जाएगी। और बी की तरफ से क्या परफॉर्म करने की बात हो रही है? ए को 10 लाख रुपए देने की बात हो रही है। तो आज का लेसन ही हमारा इस पर बेस है, Performance Of Contract ही है ये। आज हम इसी के बारे में जानेंगे। आज के लेसन में हम ये जानेंगे कि हु परफॉर्म, कौन परफॉर्म करेगा, किस तरीके से परफॉर्म किया जाएगा, और अगर परफॉर्म नहीं किया जाता है तो ऐसे का रिजल्ट क्या होगा। हम आज के लेसन में क्या पॉइंट्स कवर करेंगे, कौन लोग हैं जो परफॉर्म कर सकते हैं, किन तरीकों से परफॉर्मेंस की जाएगी, अगर परफॉर्मेंस नहीं की जाती है तो उसका रिजल्ट क्या होगा। हम आज इस लेसन में इन बातों को जानेंगे। सबसे पहला इसमें आप सेक्शन आएगा section 37, obligation of parties to contract, जिसमें बताया गया है कि परफॉर्म करना पार्टीज की ड्यूटी है। हमने एक एग्जाम्पल रखा था अभी आपके सामने कि ए है, उसके पास एक कार है और वो कार वह बी को 10 लाख रुपए में देने की बात कर रहा है। तो यहाँ पर ये ऑब्लिगेटरी है, यहाँ पर ये ए की जो है ड्यूटी है, यहाँ पर ये ए का ऑब्लिगेशन है कि वो अपनी परफॉर्मेंस करे।
क्या परफॉर्म करे कि वह कार बी को हैंडओवर कर दे। वहीं पर बी की ड्यूटी क्या है, बी का ऑब्लिगेशन क्या बनेगा वहाँ पर? बी की ऑब्लिगेशन है, बी की ड्यूटी है कि जितने रुपयों में दस लाख रुपए में जब बात तय हुई है तो वह रुपए वह ए को दे दे। तो ये ऑब्लिगेशन है पार्टीज का। अब हमें ये जानना है कि ये परफॉर्मेंस कौन करेगा। मैंने अभी शुरुआत में भी कहा था, हमें आज के लेसन में यही जानना है परफॉर्म कौन करेगा, किन तरीकों से परफॉर्म किया जाएगा और क्या होगा अगर परफॉर्म नहीं किया जाएगा। तो सबसे पहला पॉइंट परफॉर्मेंस के बारे में, जो पार्टीज होती हैं परफॉर्मेंस की, जो पार्टीज होती हैं, सबसे पहले तो उन्हीं के ऊपर ड्यूटी होती है कि वो अपनी तरफ से अपनी परफॉर्मेंस फुलफिल कर दें। जिसमें सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको कार का मिल गया है। याद रखिएगा कि जब हम बात कर रहे हैं कार के लिए कि वो बी को दस लाख रुपए में बेचेगा, तो यहाँ पर ए और बी जो पार्टीज हैं उन्हीं के द्वारा यह परफॉर्मेंस किया जाएगा। इनको हम प्रोमिसर कहेंगे। जो प्रोमिसर हैं वो खुद ही यहाँ पर अपने आप हिमसेल्फ अपनी परफॉर्मेंस फुलफिल करेंगे। लेकिन अब इसमें कंडीशन लग गई, लेकिन समझ लो अगर जब ए ने बी को कहा कि वो कार बी को दस लाख रुपए में बेचने की बात कर रहा है, उसने कहा कि वो सात जनवरी 2000 को उसे कार डिलीवर कर देगा, लेकिन यह जो ए थे वो पाँच जनवरी 2000 को मर गए। कॉन्ट्रैक्ट तो हो चुका था, कार बी को जानी थी और बी की तरफ से दस लाख रुपए आने थे। अब परफॉर्म कौन करेगा? तब यहाँ पर जो ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव होंगे, जो ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव होंगे वो ए की जगह पर जाकर परफॉर्म करेंगे बी के लिए। जो एल आर, जो ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव होंगे वो कार बी को देंगे और उसकी बी की तरफ से दस लाख रुपए आएँगे। अगर बी भी मर गया तो बी के एल आर आ जाएँगे। हम बात क्या कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं कि इस प्रॉमिस को, जो प्रॉमिस कार को लेकर बिटवीन ए और बी हुई थी, उस प्रॉमिस को परफॉर्म कौन करेगा? या तो वो प्रॉमिसर खुद परफॉर्म करेंगे, अगर वो मर जाते हैं तब उनके बिहाफ पर जो उनके एल आर होंगे वो इस प्रॉमिस को परफॉर्म करेंगे। एक और एग्जाम्पल समझते हैं।
अब हम बात कर रहे हैं स्किल की, पर्सनल स्किल की। अब हम बात यह कर रहे हैं कि कोई एग्रीमेंट अगर पार्टीज के बीच हुआ है, हम बात क्या कर रहे हैं, पार्टीज के बीच एग्रीमेंट हुआ है, वो पर्सनल स्किल पर बेस है। अगर अगर ए है, उसने बी से प्रॉमिस करा कि ए एक पेंटर है, उसने प्रॉमिस करा बी से कि वो एक लाख रुपए में बी के लिए एक पिक्चर बनाएगा, ठीक है, और इन्होंने दिन तय कर लिया पाँच जनवरी 2008 का। लेकिन उसके ठीक पहले चार जनवरी 2008 को ए इतने बीमार हो चुके थे कि यह परफॉर्म नहीं कर सकते थे। फिर क्या होगा? अब यहाँ पर जो, क्या यहाँ पर अब ए के एल आर आकर परफॉर्म करेंगे? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ऐसी परफॉर्मेंस, ऐसी प्रॉमिस जो स्किल और पर्सनल पर बेस होती है, ऐसी प्रॉमिस जो पर्सनल स्किल पर बेस होती है, उसे केवल वो प्रॉमिसर ही परफॉर्म कर सकते हैं, वहाँ पर कोई अदर पार्टी आकर उसे परफॉर्म नहीं कर सकती है। ये बातें अभी हमने इस टॉपिक के तहत अपनी कवर करी हैं। अब हम बात करेंगे स्टूडेंट्स यहाँ पर हम कि जो परफॉर्मेंस है वो दो तरह से हो सकती है, एक्चुअल भी हो सकती है और offer टू परफॉर्मेंस भी हो सकती है। यस, परफॉर्मेंस जो है वो यहाँ पर दो तरह से होगी, या तो एक्चुअल होगी या offer टू परफॉर्म होगी। पहले मैं एक्चुअल परफॉर्मेंस की बात करती हूँ, समझना क्या है। ए ने बी से, ए जो था चलो वो क्रेडिटर है, ठीक है, इसने बीस हजार रुपये इस बी को उधार दिए थे, डेप्टर हो गया ये। तय हुआ था कि तीन महीने में यह पैसा पे कर देगा, वापस कर देगा। इसने तीन महीने के भीतर ही अपनी परफॉर्मेंस फुलफिल कर दी, तीन महीने में ही बीस हजार रुपये ले जाकर ए को वापस कर दिए। तो यहाँ पर जो परफॉर्मेंस हुई है अब ए और बी की तरफ से वो कैसी है? एक्चुअल परफॉर्मेंस है, मतलब परफॉर्म किया जा चुका है, ऐसी परफॉर्मेंस जो हो चुकी है, डन हो चुकी है, ऐसी परफॉर्मेंस एक्चुअल परफॉर्मेंस है। अब हम बात करेंगे offer टू परफॉर्मेंस या अटेम्प्ट टू परफॉर्मेंस। इसका भी एक इम्पॉर्टेंट रोल है इस लेसन में, समझ लो क्या है।
देखो, ए ने बी को प्रॉमिस किया कि वो अपनी कार उसे 20 लाख रुपए में बेचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या है, ए को कार डिलीवर करनी है, तो जो ए है ना वो कार लेकर इस बी के पास गया कि मैं अपनी कार आपको हैंडओवर कर रहा हूँ, आप अपनी परफॉर्मेंस करिए। मतलब ए ने अपनी परफॉर्मेंस करने का प्रयास किया, अटेम्प्ट किया, लेकिन बी ने क्या करा, रिफ्यूज। बी ने मना कर दिया। बी ने मना कर दिया कि हम ए आपकी परफॉर्मेंस को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अब क्या होगा, अब यहाँ पर हम इसे कहते हैं offer टू परफॉर्मेंस या अटेम्प्ट टू परफॉर्मेंस। एक ही तरफ से तो अटेम्प्ट किया गया ना, एक ही तरफ से तो प्रयास किया गया ना उस कार को बी को डिलीवर करने का, लेकिन बी ने ही उसे लेने से मना कर दिया यहाँ पर। अब ए की लायबिलिटी नहीं बनेगी, अब वो लायबल नहीं माना जाएगा। आगे चलते हैं, आगे अब हम यह जानेंगे वो कौन-कौन लोग होंगे। अभी हमने जनरल स्पीकिंग बात कर ली, जनरल स्पीकिंग अभी हमने जान लिया बहुत सारे पॉइंट्स इसमें। प्रोमिजर हमने बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो हम यहाँ कवर करेंगे और कवर कर भी चुके हैं अब तक हम। सबसे पहले और क्लियर करेंगे परफॉर्मेंस कौन करेगा, क्वेश्चन क्या है, पॉइंट क्या है इसमें। Person by whom is to perform, कौन लोग हैं जो परफॉर्म करेंगे। प्रोमिजर खुद परफॉर्म करेगा। ए ने बी से कहा कि वो एक वॉल क्लॉक का ओनर है, वॉल क्लॉक एक लाख रुपए में बी को बेचने की बात हुई है। पहली पॉसिबिलिटी तो यही बनेगी कि ए खुद ले जाकर वॉल क्लॉक बी को दे दे और बी खुद बी को एक लाख रुपए हैंड ओवर कर दे। एजेंट के माध्यम से भी आप परफॉर्मेंस करवा सकते हैं। देखो कैसे, ए ने बी से कहा कि वो उसे कार बेचेगा तीस लाख रुपए में। अब यहाँ पर कार की जो डिलीवरी होनी है बी के पास में, या तो ए प्रोमिजर खुद कर देगा या ए के पास एक एजेंट है सी, एजेंट के माध्यम से भी कार बी तक पहुँचा दी गई। सी ए के मा-, ए ने अपने एजेंट के माध्यम से भी अपनी परफॉर्मेंस कर दी है। लीगल रिप्रेजेंटेटिव, समझ लो कहने को इससे पहले भी हम समझा चुके थे। अभी ए ने बीस हजार रुपये बी से उधार लिए थे, बी कौन था? क्रेडिटर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर ये पैसे जो थे तीन महीने में पे करने थे। यहाँ पर ए जो था वो मर गया विद इन वन मंथ, रुपए लेने के एक महीने के भीतर ही ये ए जो था वो मर गया और पैसे इसे पे करने थे तीन महीने में। अब यहाँ पर ए की जगह इसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव जो है C L R of A वो आ जाएगा और वो यहाँ पर बी को पैसे पे करेगा। याद याद रखना, लीगल रिप्रेजेंटेटिव वहीं तक लाइबल होता है जहाँ तक प्रॉपर्टी उसे उत्तराधिकार में प्राप्त होती है। थर्ड पर्सन का भी समझ लो इसमें। थर्ड पर्सन क्या है, देखो ए है, उसने जो गुड्स थे वो बी से लिए थे, एक लाख रुपए के गुड्स उसने बी से लिए थे। अब जब पैसा चुकाने की बारी आई तो ये ए अनेबल हो गया पैसा चुकाने में। यहाँ पर जो सी था जो कि ए को जानता था, सी जो कि ए के बारे में सब जानता था, उसने ए के बिहाफ पर जाकर बी को एक लाख रुपए पे कर दिए और बी ने भी उसे ए के बिहाफ पर सी से ले लिया है। यहाँ पर सी कौन है? थर्ड पार्टी। तो परफॉर्मेंस थर्ड पार्टी की तरफ से भी हो सकती है। जॉइंट प्रोमिसर कैसे परफॉर्म करेंगे ये और समझ लो। ए बी सी इन तीनों ने मिलकर, ये डेप्टर्स हैं, इन तीनों ने मिलकर डी से तीस हजार रुपये उधार लिए हैं। ये कौन है? क्रेडिटर हो गया, ठीक है। अब पैसा कैसे चुकाएंगे? ये तीनों इक्वली लाइबल होंगे पैसा चुकाने के लिए। अब क्वेश्चन यह उठता है यहाँ पर कि अगर यहाँ पर ये ए मर गया फिर तो इसकी जगह पर इसका एल आर आ जाएगा, लीगल रिप्रेजेंटेटिव, फिर ए का लीगल रिप्रेजेंटेटिव बी और सी पैसा चुकाएंगे डी का। सपोज करो बी भी मर गया, तब ए और बी के लीगल रिप्रेजेंटेटिव प्लस सी मिलकर पैसा चुकाएंगे डी का। तो याद रखिएगा परफॉर्मेंस कौन कौन कर सकता है। अब हम क्या बात करेंगे, अभी मैंने इस वाले वर्ड को क्लियर किया था, offer टू परफॉर्मेंस। क्या बताया था मैंने अभी इसके बारे में, याद होगा आपको? बताइए मुझे offer टू परफॉर्मेंस के बारे में। मैंने अभी इसमें एक एग्जाम्पल दिया था स्टूडेंट्स आपको कि अगर ए और बी में तय हुआ कि ए अपनी कार बी को 20 लाख रुपए में बेचने की बात कर रहा है, अगर तय हुआ कि ए अपनी कार बी को 20 लाख में बेचेगा, तो यहाँ पर इन्होंने एक दिन तय कर लिया 5 जनवरी का।
कि उस दिन ये कार बी आपको डिलीवर करे, ए आपको डिलीवर कर देगा। अब ए ने अपनी प्रॉमिस निभाई और ए यह कार लेकर बी के पास गया, लेकिन बी ने इस कार को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया। अब क्या होगा? अब बताइए अब क्या होगा यहाँ पर। अब यहाँ पर यह जो प्रोमिसर है ना ए, ये अपनी लाइबिलिटी से फ्री हो जाएगा। लेकिन कब? इसमें भी कुछ कंडीशंस हैं जो हमें याद रखनी ज़रूरी हैं। सबसे पहले तो यह है कि यहाँ पर इस ए को यह साबित करना पड़ेगा कि इसकी तरफ से जो अपनी परफॉर्म किया गया है कार को देने का, जो परफॉर्म किया गया है, अटेम्प्ट टू परफॉर्म किया गया है ए की तरफ से, वो अनकंडीशनल था। इसने कोई कंडीशन नहीं लगा रखी थी इसमें। इसने एक सही टाइम पर और सही प्लेस पर ही कार को लेकर गया था। वर्किंग आवर में ही वो वर्किंग आवर में ही वो कार बी के पास लेकर गया था और जो उसका वर्क प्लेस था वहीं पर वो कार लेकर गया था बी के पास में। बी के पास में एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी थी कि वो चेक कर सकता था कि जो गुड्स, जो कार उसके पास आई है उसमें कोई खराबी तो नहीं है। बी यह सब चेक करने की रीजनेबल अपॉर्चुनिटी भी रख रहा था। तब अगर यहाँ पर ये बातें इस प्रोमिसर ने साबित कर दी और यह भी साबित हो गया कि इस बी ने मना कर दिया था उसकी परफॉर्म करने को, उसके offer परफॉर्मेंस को बी ने एक्सेप्ट करने से मना कर दिया है, तब यहाँ पर अब यह जो प्रोमिसर होगा यह अपनी लाइबिलिटी से अब यहाँ पर फ्री माना जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है सेक्शन 39, मोस्ट इंपॉर्टेंट है anticipatory breach of contract. Yes, effect of refusal to party to perform promise. बहुत ही ज़्यादा सिंपल है ये। ये समझ लीजिए आप, जैसे कि अगर ए है और बी है, दो लोग हैं, ए और बी दो पर्सन हैं। चलिए पहले इसका मीनिंग बताते हैं, एग्जाम्पल इसमें बाद में बताएँगे। एंटिसिपेटरी ब्रीच Of Contract कहाँ डिफाइन है? सेक्शन 39 में डिफाइन है। इसमें होता क्या है, इसमें दो पार्टीज आपस में एग्रीमेंट तो करती हैं, लेकिन कोई एक पार्टी एग्रीमेंट में परफॉर्म होने से पहले, अपनी परफॉर्मेंस से ठीक पहले, अपनी परफॉर्मेंस से ठीक पहले कोई एक पार्टी खुद को अनेबल कर लेती है परफॉर्म करने से। When a party to contract has refused to perform, और disable himself from performing his promise in its entirety. शुरुआत में ही अपनी परफॉर्म होने से पहले, अपनी परफॉर्म करने से पहले ही अपने आप को डिसेबल कर लेना या मना कर देना परफॉर्म करने से। तब यहाँ पर ऐसे में जो प्रॉमिस ही होता है उसके पास ये राइट आ जाता है कि वो उस प्रॉमिस को, उस एग्रीमेंट को टर्मिनेट कर देगा या वेट भी कर सकता है। एग्जाम्पल समझो इसमें क्या है। ए एक सिंगर है, हम समझाते हैं ए कौन है। ए एक सिंगर है, वो प्रॉमिस करती है बी से कि वो उस बी के थिएटर में जाकर गाना गाएगी। यहाँ पर तय हुआ कि वह दो महीने तक लगातार परफॉर्म करेगी। दो महीने में वीक के, दो महीने में वीक के दो दिन वो परफॉर्म किया करेगी। यहाँ पर उसको जिस दिन परफॉर्म करना था सिक्स्थ नाइट को, छठवीं रात को जब उसकी परफॉर्मेंस थी, उस दिन उसने जानबूझकर परफॉर्म करने से मना कर दिया, उसने साफ मना कर दिया परफॉर्म करने से उसने। अब यहाँ पर बी के पास क्या राइट होगा, या तो वो उस कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर दे उसी समय पर, उसी समय पर उस कॉन्ट्रैक्ट को वो ख़त्म कर सकता है, या अभी और बचे हैं दिन, दो दिन अभी और हैं, तब वो चाहे तो आगे वेट भी कर सकता है। इसे हम कहते हैं एंटिसिपेटरी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। अब आप यहाँ पे जानो liability of joint promise and promisee, section 42। अब हम क्या जानेंगे, अब हम इस वाले पॉइंट में कवर करेंगे जॉइंट प्रोमिजी और जॉइंट प्रोमिजर। हम इसमें कवर करेंगे जॉइंट प्रोमिजर और जॉइंट प्रोमिजी के बारे में अब हम इसमें जानेंगे। हम क्या जानेंगे इसमें, जॉइंट प्रोमिजर द्वारा बनाई गई प्रॉमिस परफॉर्म कैसे की जाएगी। ये कई बार आ चुका है। अगर ए बी सी ने डी से कितना साठ हजार रुपये उधार लिया था, कितना सिक्सटी थाउजेंड रुपीज, अगर ए बी सी ने मिलकर डी से ले रखा है उधार में, तब यहाँ पे कैसे पैसा दिया जाएगा। ये लोग यहाँ पर इक्वली बीस बीस हजार रुपये करके डी को पे करेंगे। अगर यहाँ पर ए मर गया तो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव, बी मर गया तब उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव, सी मर गया तो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव आकर पे करेंगे।
अब इसके साथ में ही अगला पॉइंट आता है, any one of joint promisor may compel to perform. अब हम बात यहाँ पर ये करेंगे कि यह जो जॉइंट प्रोमिसी है डी, ये अपना पैसा इन जॉइंट प्रोमिसर से कैसे वसूल करेगा। अगर यहाँ पर डी चाहेगा तो वो अकेले ए को या बी को या सी को किसी एक जॉइंट प्रोमिसर से ही वसूल कर सकता है। अब यहाँ पर भी एक बात एराइज हो जाती है, अगर यहाँ पर डी ने अपना पैसा केवल ए से वसूल कर लिया, साठ हजार रुपये पे करने थे तीनों को मिलाकर, डी ने केवल ए से पैसा वसूल कर लिया, अब क्या होगा? अब यहाँ पर जो ए होगा, अब इस कंडीशन में जो ए होगा ना, वो बी और सी से रुपए वसूल करेगा, बीस बीस हजार रुपये अब वो बी और सी से वसूल करेगा। अब इसमें एक पॉइंट और यहाँ पे समझ लो क्या था, अगर यहाँ पर ए बी सी वही कंडीशन है, डी को इन्हें साठ हजार रुपये पे करने थे, इन्हें डी ने केवल ए से ही पूरा पैसा वसूल कर लिया है। अब ए के पास राइट था कि वो बी और सी से पैसा वसूल करता, लेकिन यहाँ पर जो बी था वो अनेबल हो चुका है, वो पैसा नहीं पे कर सकता है। अब क्या होगा, अब यहाँ पर जो ए है ना, वो इस सी से ही तीस हजार रुपये वसूल करेगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है effect of release of one joint promisee. अब इसमें भी एक बात समझ लो, अगर यहाँ पर ए बी सी तीन लोग थे, उन्हें डी को साठ हजार रुपये पे करने थे, यहाँ पर डी ने ए को फ्री कर दिया, डी ने कहा ए तुम अपनी लाइबिलिटी से फ्री कर दिए जाते हो। अब यहाँ पर जो बी और सी होंगे, यहाँ पर वो लाइबल होंगे साठ हजार रुपये पे करने के लिए डी को। नेक्स्ट आता है जॉइंट प्रोमिसी के क्या राइट्स होंगे, बहुत सिंपल है। अब यहाँ पर ए और बी क्रेडिटर की पोजीशन में आ गए, इन्होंने डी को रुपए दिए थे बीस हजार रुपये, ठीक है। अब यहाँ पर ए और बी दोनों मिलकर डी से पैसा वसूल कर लेंगे। कल को अगर ए मर गया तो ए का L R legal representative plus B, और अगर बी भी मर गया तो बी और ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव आकर इस डी से पैसा वसूल कर लेंगे। आज हम अपने टॉपिक को यहीं अभी कवर करते हैं। अभी इस वाले लेसन में और बहुत सारे पॉइंट्स रह गए हैं जिन्हें हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे, और इसी के साथ आपकी क्लास आज यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है।